Hello everyone, welcome to our YouTube channel. आज हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं उस पब्लिक नोटिस पे जो कि 26 फरवरी 2024 को रिलीज हो चुकी थी एंड ये बेसिकली रिलेटेड है CUET PG 2024 entrance exam से। जैसा कि CUET ने पहले ही अनाउंस कर दिया था कि इलेवेंथ ऑफ मार्च से ये अपना entrance exam related to PG courses start करेंगे एंड अप टू 28 मार्च तक इनका एंट्रेंस एग्जाम चलेगा। ये नोटिफिकेशन वैसे तो इन्होंने सितंबर में ही रिलीज़ कर दी थी, बट जो कंफर्म्ड डेट्स हैं अब वो आउट हो चुकी हैं। एंड क्योंकि आप सबको पता होगा कि हमारे चैनल पे हम लोग mcom entrance exam की प्रिपरेशन कराते हैं, तो एमकॉम की अगर बात करें CUET MCom entrance exam की, तो ये एग्जाम कंडक्ट होने वाला है नाइनटीन्थ ऑफ मार्च को एंड ये फाइनल डेट ऑलरेडी रिलीज हो चुकी है। तो आज हम लोग इसी पे डिस्कशन करने वाले हैं कि सबसे पहला तो क्या स्केड्यूल है, क्या पेपर पैटर्न है, and second and most important thing कि अब हमारी स्ट्रैटेजी क्या होनी चाहिए, क्योंकि ऑलमोस्ट हमारे पास 15 डेज का टाइम लेफ्ट है, तो हमारी प्रिपरेशन स्ट्रैटेजी क्या होनी चाहिए। यहाँ देखो, सबसे पहले हम ये चीज़ बता दें कि बेसिकली तीन शिफ्ट में इनका पेपर कंडक्ट होना है, शिफ्ट वन, शिफ्ट टू, शिफ्ट थ्री। हमारा जो पेपर है mcom entrance exam का वो होगा सेकेंड शिफ्ट में, that is paper start होगा 12:45 पे एंड एंड होगा 2:30 पे। एंड यहाँ देखो नाइनटीन्थ ऑफ मार्च को COQP08 that is commerce का एग्जाम कंडक्ट होगा, जिसके लिए हम लोग को वन आवर फोर्टी फाइव मिनट्स मिलने वाला है। एंड जैसा कि आप सबको पता होगा, हमने ऑलरेडी अपने चैनल पे अपडेट किया था कि इस बार दैट इज करंट ईयर में ओनली 75 एमसीक्यूज की कवरेज होने वाली है। करंट ईयर में 100 एमसीक्यूज नहीं है क्योंकि उन्होंने सेक्शन ए डिलीट कर दिया है फॉर कॉमर्स कोर्स, ठीक है। तो आपको वन आवर फोर्टी फाइव मिनट्स का टाइम मिलेगा, दैट इज 105 मिनट्स आपको टोटल मिलेंगे फॉर 75 एमसीक्यूज। तो ये तो क्लियर है। दूसरा जो आपकी क्वेरी बनती है कि मैम हमें अपना सेंटर कैसे पता चलेगा, वो आपको पता चलेगा with the help of admit card. और एडमिट कार्ड अप्रॉक्स एग्जाम के एक हफ्ते पहले रिलीज़ हो जाता है वेबसाइट पे। तो जैसे ही एडमिट कार्ड रिलीज़ होगा आप उससे प्लीज़ ये चेक कर लेना कि आप लोगों का सेंटर कहाँ पड़ा है। क्लियर? अब ये तो हो गया कि हमारा एग्ज़ाम कंफर्म है कि नाइनटीन्थ ऑफ मार्च को होगा, ये डेट पोस्टपोन नहीं होने वाली। बट अब जिन स्टूडेंट्स ने अभी तक किसी भी तरह की कोई स्ट्रैटेजी नहीं फॉलो की है, उनके लिए 15 डेज़ में क्या स्ट्रैटेजी उनको फॉलो करनी है, किस तरीके से उनको कवरेज करनी है, ये हम लोग आज डिस्कस करेंगे। नो डाउट बहुत सारे स्टूडेंट्स की ये प्रॉब्लम है कि मैम हमारे तो सेमेस्टर एग्जाम्स स्टार्ट हो गए, हमारे तो इंटरनल्स स्टार्ट हो गए। देखो, आप एक अकेले नहीं हो जिसके सेमेस्टर्स चल रहे हैं या इंटरनल एग्जाम्स हैं। रीज़न बीइंग मोस्ट ऑफ द कॉलेजेस की यही हाल है कि वो इसी पॉइंट ऑफ टाइम पे, दैट इज़ मार्च में, उनके सेमेस्टर्स स्टार्ट हो जाते हैं या इंटरनल एग्जाम्स चलते हैं, तो ऑलमोस्ट सारे ही स्टूडेंट्स इस प्रॉब्लम को फेस कर रहे हैं। या कुछ ऐसे स्टूडेंट्स हैं जिनका अभी फेब्रवरी में एग्जाम कंप्लीट हुआ है, सेमेस्टर एग्जाम, तो नो डाउट कहीं पे भी किसी भी स्टूडेंट को प्रॉपर टाइम नहीं मिल पाएगा या मिला है। बट अब अगर ये 15 डेज आपने प्रॉपरली यूटिलाइज कर लिया तो सीरियसली बता रहे हैं कि बहुत ही आराम से आप लोग एग्जाम में क्वेश्चंस अटेम्प्ट कर पाओगे, क्योंकि 75 MCQs आने हैं एंड जो हमें टाइम लिमिट मिली है 105 मिनट्स की, तो देख लो इस बार नंबर ऑफ क्वेश्चंस कम है कंपैरेटिवली टाइम लिमिट के। तो ये मान करके चलो कि ये जो क्वेश्चंस है ना, डायरेक्ट क्वेश्चंस तो नहीं आने वाले, बेसिक्स नहीं आने वाले, ये एडवांस लेवल के ही MCQs बनेंगे सबसे पहली चीज़। और कहीं ना कहीं ना मैक्सिमम क्वेश्चंस इसमें जो मेरा एक फोरकास्ट है पेपर को लेके वो ये है कि मैक्सिमम क्वेश्चन न्यूमेरिकल ही होंगे। तो इसीलिए मेरा ये सजेशन होगा कि जितने न्यूमेरिकल सब्जेक्ट्स हैं उनकी कवरेज अच्छे से कर लेना, उनकी प्रिपरेशन अच्छे से कर लेना। अब आप लोगों की हेल्प के लिए, आप लोगों के गाइडेंस के लिए हमने एडवांस लेवल के बहुत सारे एमसीक्यूज ऑलरेडी सॉल्व करवाए हुए हैं। हमने कई अलग अलग प्लेलिस्ट बनाई हुई है जो कि आपको हेल्प करेगी। बट आज अभी आप लोग देखोगे तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक प्रोवाइड की गई है, उसमें जो भी इम्पोर्टेंट क्लासेस हैं फॉर 2024 CUET entrance exam वो हमने ऐड कर दी है। तो प्लेलिस्ट आप लोगों के लिए बना दी है। प्लेलिस्ट का नाम है इंपॉर्टेंट MCQs और classes related to CUET 2024। Link आप लोगों को नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है, उसमें हमने सारे एडवांस लेवल MCQs के क्लासेस डाल दिए हैं, मैराथन क्लासेस जितने भी हैं वो ऐड कर दिए हैं, एंड पास्ट ईयर के क्वेश्चन पेपर्स जो हमने अपलोड किए हुए हैं चैनल पे वो भी उसमें ऐड कर दिए हैं। तो सबसे पहली स्ट्रैटेजी तो ये है इस लिंक को कवर करने के पहले कि आपने अभी तक जितना पढ़ा है उसको प्रॉपरली रिवीजन करना स्टार्ट करो, क्योंकि अगर आप रिवीजन नहीं करते हो तो आप एमसीक्यूज प्रॉपरली नहीं अटेम्प्ट कर पाओगे। ठीक है, तो सबसे पहला टारगेट रखो कि जितना आपने पढ़ा है, देखो एक तो तुम लोग ये माइंडसेट रखो कि अगर हमारे पास 75 एमसीक्यूज आ रहे हैं एग्जाम में तो हमें 75 एमसीक्यूज तो अटेम्प्ट करके आने नहीं है। बट ऑब्वियस है 75 एमसीक्यूज अटेम्प्ट कर भी लोगे तो भी कोई फायदा नहीं है। एक जो अच्छे कॉलेज में एडमिशन के लिए आपको मार्क्स चाहिए होता है, आप मान के चलो कि अगर आपने 50 टू 60% भी करेक्ट कर दिया, मतलब आउट ऑफ 300 अगर आपने 180 स्कोर किया है, और 180 स्कोर करने के लिए आप लोग मतलब मान करके चलो कि लाइक 75 MCQs है तो 45 टू 50 MCQs आपको करेक्ट करने हैं, क्योंकि अगर आप 50 MCQs करेक्ट करें तो सीधे सीधे 200 मार्क्स बना है ना। तो बहुत है आउट ऑफ 75 MCQs कि आप 50 अटेम्प्ट करो बट करेक्ट करो।
आप लोग क्या करते हो कि 75 अटेम्प्ट करते हो और नेगेटिव आपके ज़्यादा होते हैं, तो ज़्यादा अच्छा क्या है कि जितने अटेम्प्ट करो उतने करेक्ट अटेम्प्ट करो। तो सारे सब्जेक्ट पढ़ के जाने की पहली बात तो कोई ज़रूरत नहीं है, उतना पढ़ो जितना रिटेन कर पाओ और जिसमें से आप प्रॉपरली क्वेश्चन अटेम्प्ट कर पाओ। तो पहली स्ट्रैटेजी आपकी ये होनी चाहिए कि आपने जितने सब्जेक्ट्स पढ़े हैं उनका प्रॉपर रिविजन कर लो, जो छूट गया उनको रहने दो। कोई ज़रूरी नहीं है कि उसको भी आप पढ़ करके जाओ, क्योंकि हर सब्जेक्ट से हार्डली एक या दो क्वेश्चन आने हैं, ठीक है। जो बड़े बड़े सब्जेक्ट्स हैं जैसे कॉस्टिंग है, स्टैटिस्टिक्स है, बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन है, बिजनेस मैनेजमेंट है, बिजनेस लॉ है, माइक्रो इकोनॉमिक्स है, इनसे कवरेज एग्जाम में नो डाउट ज़्यादा होती है, ठीक है। मैथ्स है तो इनकी कवरेज आप अच्छे से करके जाओ। दूसरा, ये जो लिंक हमने आपको प्रोवाइड की है जिसमें एडवांस लेवल एमसीक्यूज हैं, जिसमें मैराथन क्लासेस इंक्लूड की गई हैं और जिसमें पास्ट ईयर क्वेश्चन पेपर्स हैं, ये तो मैंडेटरीली आपको देखनी ही देखनी है, आपको कवर करके ही जाना है। आप बोलोगे मैम कैसे कवर करें, अगर उसमें पंद्रह क्लास है, हर दिन एक क्लास भी कर रहे हो कवर हो जाएगी। हंड्रेड एमसीक्यूज रिटेन करने बहुत आराम से रिटेन कर लोगे, ठीक है। एंड सबसे लास्ट स्ट्रैटेजी जो हम अपनी तरफ से सजेस्ट कर रहे हैं, टेस्ट। क्योंकि देखो टेस्ट से ना आपको, अगर आप टेस्ट अटेम्प्ट कर रहे हो तो आपको एक ओवरऑल आइडिया लग जाता है कि एग्जाम में हमें कितने नंबर ऑफ क्वेश्चंस में से कितने नंबर ऑफ क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने हैं, हमारे पास कितना टाइम बच रहा है, हम उसको प्रॉपरली रिवाइज कर पा रहे हैं कि नहीं, हमें किस सब्जेक्ट में प्रॉब्लम है, कौन सा सब्जेक्ट रिवाइज करना है, ये आपको टेस्ट सीरीज से देखो प्रॉपरली पता चल जाता है। और हमारी टेस्ट सीरीज़ बहुत पहले से स्टार्ट हो चुकी है, अभी भी आप देखोगे हमारे चैनल पे, हमारे इंस्टाग्राम पे, हमारे टेलीग्राम पे, हर जगह हमने टेस्ट सीरीज़ के बारे में ऑलरेडी अपडेट किया हुआ है। ये जो टेस्ट सीरीज़ है ये basically full fledged test series हम अब प्रोवाइड कर रहे हैं, जिसमें आपके पास 75 एमसीक्यूज होगा, 105 मिनट्स होंगे एंड ये कंप्लीटली पेपर पैटर्न पे बेस्ड है। आपको रिजल्ट भी उसी तरीके से मिलेगा कि आउट ऑफ 300 आपने कितना स्कोर किया, क्योंकि करेक्ट क्वेश्चन के लिए प्लस फोर है और माइनस के लिए नेगेटिव क्वेश्चन के लिए माइनस वन है, ठीक है। ऑनलाइन टेस्ट हो रहा है तो कंप्लीट आपको वैसा माहौल मिलेगा, वैसा एनवायरनमेंट मिलेगा जैसे आपको एग्जाम डे पे मिलने वाला है। एग्जाम डे के पहले जब आप टेस्ट दे दोगे ना तो आपको बहुत एक अच्छा आइडिया लग जाएगा और कहीं ना कहीं एग्जामिनेशन हॉल में ना आपका कॉन्फिडेंस भी लूज़ नहीं होगा, क्योंकि जब हम फर्स्ट टाइम कोई भी पेपर अटेम्प्ट करते हैं ना तो कहीं ना कहीं हमसे गलती हो जाती है। एग्जाम से जब घर आते तो लगता है ना कि यार ये वाला क्वेश्चन गलत हो गया, उस वाले क्वेश्चन में ऐसे हो जाता, तो उन सारी चीज़ों से ओवरकम करने के लिए हमने ये टेस्ट सीरीज़ बनाई है। ये टेस्ट सीरीज़ बहुत सारे एमसीक्यूज़ की प्रैक्टिस तो आपको कराएगी कराएगी, बट साथ ही साथ आपकी एक अच्छी प्रैक्टिस, सेल्फ प्रैक्टिस हो जाएगी पेपर देने की। और हर टेस्ट सीरीज़ में हमने हर एक पर्टिकुलर टेस्ट के पीडीएफ, डिस्कशन सेशन, क्लास और रिजल्ट प्रोवाइड किए हैं स्टूडेंट्स को। तो अगर इस टेस्ट सीरीज़ में आप लोग इंटरेस्टेड हो तो सिंपली आप लोग हमें व्हाट्सएप कर सकते हो nine four five three eight nine four one zero one, ये हमारा कॉन्टैक्ट नंबर है। प्लीज़ व्हाट्सएप करना, अपना जो भी क्वारी होगा वो मेंशन कर देना।
आपको यही व्हाट्सएप से ही सारी डिटेल्स मिल जाएगी रिलेटेड टू टेस्ट सीरीज़, ठीक है। तो मेरा ये सजेशन होगा कि इस पॉइंट ऑफ टाइम पे आप टेस्ट सीरीज ज़रूर से ज्वाइन करो। तो सिंपल स्ट्रैटेजी रखो 15 दिन की कि सबसे पहला आप प्रॉपरली रिविजन करो, रिविजन मस्ट है, मैंडेटरी है। दूसरा, ये जो लिंक हमने प्रोवाइड किया इसको कंप्लीट कर लो। एंड तीसरा, आप टेस्ट सीरीज ज़रूर से अटेम्प्ट करो। मेरी मानो दो ही टेस्ट लो हमसे, बहुत नॉमिनल अमाउंट पे आपको टेस्ट मिल रहा है, आप दो ही टेस्ट परचेज करके देखो, आपको यूजफुल लगेगा, ठीक है। तो ये अगर आप स्ट्रैटेजी फॉलो कर रहे हो, मेरी तरफ से आपका 100% गारंटी होगा कि एडमिशन हो जाएगा। बट जो स्टूडेंट ये सोच रहे हैं कि हम 75 में 75 करके आएंगे, हम सारा सब्जेक्ट रिवीजन करके जाएंगे, हम सारा सब्जेक्ट पढ़ के जाएंगे, सीरियसली हम बता रहे हैं कि आप लोगों को प्रॉब्लम होगी एग्जाम में, क्योंकि जब हमें 50 क्वेश्चन का टारगेट रखना है तो 50 का ही टारगेट रखो। अगर आप आउट ऑफ 300 200 स्कोर कर रहे हो तो एसआरसीसी तो आपको वैसे भी मिल रहा है, है ना। एसआरसीसी के लिए 200 इज़ मैक्स, अगर 200 आप ला रहे हो बहुत आराम से एसआरसीसी में एडमिशन हो जाएगा और बाकी कॉलेजेस तो आराम से मिल जाएंगे, ठीक है। तो ये हमारा ओवरऑल 15 डेज़ का स्ट्रैटेजी होना चाहिए। स्टिल अगर कहीं कोई डाउट है, कोई भी क्वेश्चन है, हमने अपना व्हाट्सएप नंबर भी प्रोवाइड किया आप लोगों को, और साथ ही साथ आप हमसे कमेंट बॉक्स में भी अपनी क्वेरी पूछ सकते हो, ठीक है। हम उम्मीद करते हैं कि आप लोग की प्रिपरेशन अच्छी हो रही होगी एंड आप लोगों के हेल्प के लिए अब बहुत जल्दी हम एमसीक्यू सीरीज़ लाने वाले हैं जो कि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से रेलेवेंट है। तो इस लिंक के अलावा जो अब हम डेली अपडेट करेंगे एमसीक्यूज वो भी कवर कर लेना, वो भी एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत रेलेवेंट होंगे। अगर आपको आज की क्लास यूजफुल लगी होगी तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करना। अब हम लोग मिलेंगे हमारी नेक्स्ट क्लास में। आज के लिए बस इतना। Thank you so much.